बिहार के इस मुख्यमंत्री की किसी भी पार्टी से होती थी जीत। सत्येंद्र नारायण सिंह बिहार के मुख्यमंत्री थे और इन्होंने औरंगाबाद की लोकसभा सीट से कई बार चुनाव जीता है। साल उन्नीस सौ बावन के बाद से छोटे साहेब कहे जाने वाले सत्येंद्र नारायण सिंह ने औरंगाबाद का प्रतिनिधित्व किया था। सत्येंद्र नारायण सिंह अनुग्रह नारायण सिंह के बेटे थे। मालूम हो कि अनुग्रह नारायण सिंह ने आज़ादी की लड़ाई में अहम भूमिका निभाई थी और उसके बाद उन्होंने बिहार विभूति की संज्ञा प्राप्त की थी। भारत की आज़ादी के बाद ये बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री बने थे। पैच। भारत की आज़ादी के बाद ये बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री बने थे। सत्येंद्र नारायण सिंह ने औरंगाबाद की लोकसभा सीट से कई बार जीत हासिल की। इसके बाद वो बिहार के मुख्यमंत्री बने। ये भी कहा जाता है कि सत्येंद्र नारायण सिंह को राजपूत जाति का भारी संख्या में समर्थन मिलता रहा। औरंगाबाद को राजपूतों का गढ़ भी कहा जाता है और साथ ही इसे मिनी चित्तौड़गढ़ भी कहा जाता है। यहाँ सबसे अधिक वोटर राजपूत ही हैं। सत्येंद्र नारायण सिंह को हराना किसी भी पार्टी के लिए नहीं था आसान। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री सत्येंद्र नारायण सिंह ने कांग्रेस पार्टी से साल उन्नीस सौ बावन में चुनाव लड़ा और उसके बाद वो सात बार औरंगाबाद की सीट से सांसद बने, लेकिन हर बार उन्होंने कांग्रेस पार्टी से ही जीत हासिल नहीं की थी। साल 1971 में कांग्रेस दो भागों में बट गई और इस दौरान सत्येंद्र नारायण सिंह ने एनओसी यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन से जीत हासिल की। साल 1977 में सत्येंद्र नारायण सिंह एनओसी का साथ छोड़कर भारतीय लोक दल के साथ चले गए और इस पार्टी से भी सत्येंद्र नारायण सिंह ही सांसद चुने गए। इन्होंने 1977 में कांग्रेस के उम्मीदवार को हराया था। साल 1990 में सत्येंद्र नारायण सिंह ने फिर से एक नई पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ा। इस बार उन्होंने जनता पार्टी का दामन थाम लिया था, लेकिन जीत इनकी ही हुई। सत्येंद्र नारायण सिंह ने सही मायने में ये साबित कर दिया था कि चुनाव में किसी भी पार्टी के लिए उन्हें हराना आसान नहीं था। लगातार हार झेलने के बाद कांग्रेस के लिए भी जीतना जरूरी था, इसलिए साल उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस ने फिर से सत्येंद्र नारायण सिंह को अपनी पार्टी में शामिल कर लिया था। शायद कांग्रेस ने इस बात को भांप लिया था कि सत्येंद्र नारायण सिंह को हराना आसान नहीं है। कांग्रेस की सरकार में वो कई बार मंत्री भी रहे, लेकिन साल 1975 में इमरजेंसी का विरोध करते हुए जनता पार्टी में वो शामिल हुए, लेकिन उसके बाद फिर से इन्होंने साल 1980 में कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया था।
बिहार के विकास में सत्येंद्र नारायण सिंह का अहम योगदान। साल उन्नीस सौ नवासी में सत्येंद्र नारायण सिंह नौ महीने के लिए सीएम बने थे। सत्येंद्र सिंह के बारे में कहते हैं कि वो व्यक्तित्व के धनी थे। उन्होंने किसानों, मजदूरों और व्यवसायियों के लिए कई तरह के काम किए। बिहार के शिक्षा व्यवस्था में भी उनका अहम योगदान रहा है। वो जन नेता थे। कहते हैं कि उन्होंने सत्ता के लिए कभी राजनीति नहीं की थी। लोग उन्हें काफ़ी पसंद किया करते थे। यही कारण भी था कि उन्होंने कांग्रेस से लेकर जनता पार्टी से जीत हासिल की थी। मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने शिक्षा व्यवस्था को अपने पास रखा था और उन्होंने शिक्षा के विकास में कई अहम योगदान दिए। शिक्षा के लिए उन्होंने कई कार्य किए। दरअसल राज्य के विकास में इनका अहम योगदान है। कहते हैं कि राज्य के एनटीपीसी बिजली परियोजना, उत्तर कोयल नहर आदि अनेक बड़ी परियोजना पूर्व मुख्यमंत्री सत्येंद्र नारायण सिंह की ही then है।